दातियों विश्षित भारत वो नहीं होगा जिसका भविश्य भाक्य के भरोसे हो इसलिए दूसरे देशों पर भारत की निर्वर्ता को हम तेजी से कम कर रहे हैं इसलिए हम देश के लिए बड़े लक्ष बना रहे हैं और उनके लिए योजनाबत तरीके से काम भी कर रहे है बविश में हम एक ऐसा भारत देखेंगे जिसे लाखो करोड रुपिय का खाद दे तेल भार से लाने की जरूत नहीं होगी हमारे पाम ओईल मिशन के मदद से हमारे किसान इतने सतक्त हो जाएंगे कि वो देश के पैसों की बचत कर सके बीते कुछ वर्षों में दलहन तिलहन और स्री अंड के लिए विशेस नीतिया बनाई है जिसे छोटे छोटे किसानों को मदद हो रही है बविश में भी हमारे किसानों को इन से बहुत कुछ कर सकते थे हम दिल्ली के अंदर को एक बड़ा ताबुत खड़ा कर देख नाम लिखवा सकते थे का आज आदी के अमुर्थ कान में मोदी जीए बना के गए है हमने आज आदि के अमृत वर्ष को जनांदुलन बनाया और काम क्या किया तालाब बनाए है हर गाओं में जब तालाब बनते हैं वो किसान को सुरुक्षित करते हैं शुद्ध पानी की गारंटी देते हैं जमीन उर्वरक बना देते हैं लंबे भविश को सोच करके ऐसे काम हम करते हैं और इस अभ्यान के देश में अब तक साथ हजार से जाजा नवे सरुवर बनाए जाए जाए चुके साथ हजार तालाब शायदी किसी सरकार के नसीब में इतना बड़ा काम करने का सोभा जाया होगा यह सरुवर जल्द सुरक्षा सुनिश्चित करने में किसानों की मदद करेंगे आज ग्रीन हाइड्रोजन से जुड़े अभ्यान और सोलर रूप्टाप मिशन के खारण देश रिन्योबल एनर्जी के खेतर में भी तेजी से आगे बढ़ रहा है बहुत जल्द भारत दुनिया का सेमी कंड़क्टर हब बनेगा और इसे पुरी दुनिया में नई कॉम्पूटिंग रिवोल्शन को भी भारत गती देने का निवित्त बनने वाला है पूर्ट लेड ग्रोथ से पब्लिक ट्रांस्पोर्ट तक आने वाले समय में हर छेतर को नई उचाई मिल सकेगी